हेलो दोस्तों, नमस्ते and welcome back to Playmaker. भाई साहब 23-24 season is on the way. 21 सितंबर को indian super league का पहला मैच है at JLN Kochi between Kerala Blasters and Bengaluru FC। तो भाई आज इस वीडियो में हम लोग बस Kerala Blasters का सीजन प्रीव्यू करने वाले हैं, स्क्वाड एनालिसिस करने वाले हैं और देखेंगे भाई कि कहाँ पे Kerala Blasters जो है एंड अप करती है at the end of the season. तो right now I am wearing a Kerala Blasters last year jersey, I know, क्योंकि अभी जो उनकी रिसेंट जर्सी आई है वो मिली नहीं है मुझे, ठीक है। Anyways will start with the video. यार आपको पता है जो तरीके से उनका लास्ट सीजन खत्म हुआ था, I mean the way the controversial way में खत्म हुआ था यार। We all know Kerala Blaster lost by a whisker to Bengaluru FC and got knocked out of the race for ISL trophy last time out. But ये बार वो थोड़ा सा most happening club in indian football हो चुका है, क्योंकि बड़े बड़े ट्रांसफर्स किए हैं भाई। Last time out we all know I one को बहुत बड़ा बैन लग चुका था, दस मैच का बैन लगा था, इसलिए वो पिच पे नहीं दिखते हैं आजकल। ऊपर से court of arbitration of sports में एक केस पड़ा है उनका, वुमेन्स टीम बंद हो चुकी है, ये सब प्रॉब्लम ऑफ the pitch चल रहे हैं उनके। बट ये सीजन जो होगा it will be a game changer for Kerala Blaster. Yes भाई, मैं ये वीडियो में बता रहा हूँ वाई, ठीक है। तो वीडियो को अंत तक देखना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो don't forget to like, subscribe and share दोस्तों, because it's very important for my channel. तो let's get started यार। पहली बात करते हैं Kerala Blasters ने जो इनकमिंग्स लाए हैं यहाँ पे, बहुत ही अच्छे आउट से इनकमिंग्स लाए हैं, ऊपर से बहुत सिग्निफिकेंट साइनिंग्स भी किए हैं। अगर आप इन डेप्थ रिव्यू के बारे में बात करें तो जोशुआ सोतूरियो जो न्यूकासल जेट से आए थे Kerala Blasters को, right now he is injured I know, but भाई साहब बंदे के पास जो स्पीड है, टेक्निकल स्किल्स है, ऊपर से गोल स्कोरिंग एबिलिटी है, तगड़ी है। बट या I don't know कि कब वापस आएंगे, अभी बहुत टाइम रहेगा उनको वापस आने के लिए। तो उसके बदले उन्होंने ख्वामे पेपरे को लिया यहाँ पे। Kwame Peprah is from South Africa, बहुत ही बढ़िया ट्रांसफर हुआ था उनको कोई एक इजरायली क्लब को, बट अगेन भाई म्यूचुअली कंसेंट से वो उन्होंने ट्रांसफ़र को रोक दिया, या फिर आप बोल सकते हो उन्होंने अपना जो वो कॉन्ट्रैक्ट था उसको ब्रेक किया, यहाँ पे एक फ्री ट्रांसफर लिया है टू Kerala Blasters. तो यहाँ पे आप बोल सकते हो एक इंजेक्शन ऑफ अटैक हो चुका है Kerala Blasters में आप, क्योंकि बहुत ही फिजिकल है बंदा, clinical striker of the ball है एंड ऊपर से बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट इंपैक्ट डालेगा इन टर्म्स ऑफ अटैक। तो यहाँ पे Kwame Peprah in my opinion is going to help Kerala Blaster you know secure that top finish. यार सीरियसली बता रहा हूँ मैं, ये बंदा जो है इसकी गोल स्कोरिंग एबिलिटी है, इसका नाम है, हर जगह गूंजेगा in the Kerala Blaster jersey भाई। एंड उसके बाद में ईशान पंडिता को लिया गया from Jamshedpur FC to help the attack forward. यहाँ पे जो बंदा है बहुत ही ज़्यादा यंग है, I know is still very young to be honest, dynamic forward बोलते हैं इसको। I have seen less of him in terms of scoring, but एक फिजिकल अपीयरेंस होता है हर टीम जहां पे भी वो खेलता है, तो I think he will be one of the strengths in Kerala Blaster jersey यार। उसके बाद में मिलोस ड्रिंसिक जो कि बहुत बढ़िया एडअप है in the CB position, centre back position. थोड़ा सा मुझे लास्ट टाइम आउट लगा कि भाई यहाँ पे और एक बंदा लेस्कोविच के बाजू चाहिए, तो यहाँ पे Milos will provide that wit to this team, क्योंकि बंदे के पास एक्सपीरियंस है, डिफेंस एकदम मतलब अपने डिफेंसिव लाइन को बहुत टाइट रखता बंदा, and you can say his ability of reading the game is very good. Monteiro के अंडर 21 टीम्स के लिए 16 मैचेस ये बंदा खेल चुका है, तो there is a vast experience you know present in him. उसके बाद अगर आप लेफ्ट बैक इनकमिंग दो लेफ्ट के बैक के बारे में बात करें, पहले तो है भाई आइबन हाथ डोलिंग, एफसी गोवा से आए हैं। ही जो तरीके से वो डेवलप हुए हैं भाई, he can become a key figure in Blasters defence. सच में बता रहा हूं मैं, I would say यार देखो इन्होंने एक बहुत बढ़िया यहाँ पे इन्वेस्टमेंट डाला है इन टर्म्स ऑफ आइबन्ना डॉलिंग, क्योंकि ये बंदा जो है अटैक में भी बहुत तगड़ा है, डिफेंसिव एबिलिटी देखिए बंदे की भी टॉप क्लास है। He will provide lot of width to this Kerala Blaster team यार। उसके बाद और एक लेफ्ट बैक के बारे में बात करें तो भाई I think थोड़ा सा आ, बोल सकते हैं कि अंडरवेलमिंग साइनिंग है, but Naocha Singh he is on loan from Mumbai City, has a backup for him, but again Naocha Singh has got a good defensive work in my opinion, and ऊपर से कंट्रीब्यूशन भी कर देते हैं अटैक में, तो ये एक बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन देखने के लिए मिलेगा। अगर आइबन्ना नहीं खेल रहे हैं तो उनके बैकअप खेल रहे हैं, तो भाई दोनों जो है सेम लेवल तो नहीं बोलूंगा, but yeah they are very good in attacks and they are very good in defence, तो एक बहुत बढ़िया बात है। ऊपर से राइट सेंटर बैक की अगर हम लोग बात करें यहाँ पे, तो प्रीतम कोटल को ऐड किया गया। आई थोड़ा सा मेरे को कंट्रोवर्शियल लगता है प्रीतम कोटल का जो ट्रांसफर था, because सहल वहां पे गए, प्रीतम कोटल यहाँ पे आए हैं। बट अगेन I thought कि ठीक है अगर आप बैक थ्री में खिला रहे हो प्रीतम कोटल को, I think he can do a very decent defensive job, but 4-4-2 यहाँ पे सेटअप है I one का, राइट, 4-4-2 सेटअप है, तो I didn't understand कि मैं यहाँ पे प्रीतम कोटल को कैसे लिए, but again he will solidify the Kerala Blasters backline in my opinion. हमने इतना नहीं देखा यार, डुरांड कप में इतना नहीं देखा मैंने, या फिर मैंने प्री सीजन में उतना कुछ खास देखा उनका game play, but I think आने वाले टाइम में हो सकता है he will be back at his best, देखते हैं, you can say that. And ऊपर से I kind of liked Prabir Das inclusion यार, Prabir Das inclusion at the right back, because बंदे का जो reading of the game is very good. Das seriously बताऊं एक वैल्यूएबल एसेट होगा फॉर Kerala Blasters, एंड ऊपर से ही अडेप्ट्स वेरी क्विकली। अगर आप देखो बेंगलुरु एफसी के जो वर्व्स चल रहे थे रिगार्डिंग the transformation and ऊपर से जो ट्रांजिशन के वर्व्स चल रहे थे, I think Prabir Das playing in the back three helped Bengaluru FC massively last time out. And जो डिफेंस था उनका बहुत ही ज्यादा सॉलिड डिफेंस था बैक इन बेंगलुरु, तो यहाँ पे हो सकता है Kerala Blasters को भी प्रबीर दास हेल्प करेंगे फ्रॉम you know width भी प्रोवाइड कर सकते हैं, ऊपर से इनका डिफेंस भी तगड़ा कर सकते हैं। अगर ये लोग स्विचेस में खेल रहे हैं, 3-5-2 खेलना चाहते हैं, 4-4-2 से स्विच लेके 3-5-2 खेलना चाहते हैं, तो यहाँ पे surely Prabir Das tucking in the back three can help Kerala Blaster out in my opinion. तो यहाँ पे यार अच्छे ट्रांसफर्स तो हुए हैं, ठीक है, अच्छे ट्रांसफर तो हुए in terms of Lara Sharma also, क्योंकि सचिन सुरेश के पास वो एक्सपीरियंस नहीं है जो लारा शर्मा के पास है, तो हो सकता है यहाँ पे देखो लारा शर्मा का जो सिनारियो था, Lara Sharma was very good at ATK and उसके बाद में उनका ट्रांसफर हुआ बेंगलुरु में, तो बेंगलुरु में तो पता है यार आपको कि लिमिटेड चांसेस मिलेंगे क्योंकि वहाँ पे गुरप्रीत पाजी, तो उनके आप तो भाई उनसे ऊपर नहीं खेलोगे यहाँ पे, तो मुझे ऐसा लगता है कि लारा शर्मा Kerala Blasters में ज़्यादा चांसेस उसको मिलेंगे एंड सचिन सुरेश के बैकअप खेलेंगे या फिर सचिन सुरेश उनके बैकअप खेलेंगे, ये तो वक्त ही बताएगा भाई, ठीक है। एंड उसके बाद में और एक ट्रांसफर रह गया जिसका नाम है फ्रेडी भाई, ओ हो हो One of my favourite यार, Freddy is one of my favourite. Punjab FC जो था ट्रांसफर हुआ है बंदा, मतलब डिफेंसिवली इतना केपेबल है, अटैक में भी इतना केपेबल है बंदा, ये डेप्थ ऐड करेगा भाई स्क्वाड को, डेप्थ ऐड करता है। एंड ऊपर से जो स्टार्टिंग पोजीशन के लिए मारामारी होगी ना उसके बीच में, विबिन के बीच में एंड जिक्सन के बीच में, अरे भाई देखने में मजा आएगा। जो तरीके से ये स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है भाई टीम को, डिफेंसिव ऑप्शन भी है, ऊपर से ही provided lots of key passes in the last season for round glass Punjab. तो यहाँ पे ये टीम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा ये बंदा। And I am seeing him in the starting 11 man, I am really seeing him in the starting 11। तो एक अलग लेवल का मजा आने वाला है भाई। उसके बाद में है सकाय भाई, ढाई सौ के सकाय। I think यहाँ पे अगर ढाई सौ का सकाय के बारे में बात करें, I know this one more underwhelming you know addition to the squad, but जो बंदे के पास टेक्निकलिटी है I would say यार, he adds lots of depth, he adds lot of experience to the Blaster side यार। सीधे से बता रहा हूँ, टेक्निकल एबिलिटी बहुत बढ़िया है इस बंदे की, टैक्टिकल अवेयरनेस है इसके पास में। अब बोल सकते हो he is vital in controlling the midfield battles यार, specially against you know a team like Bengaluru FC, a team like Mohun Bagan, जहां पे भाई मिडफील्ड के बैटल्स टॉप क्लास होते हैं। तो जब ब्लास्टर उनके साथ में खेलेगी मजा आएगा भाई। Sakai will be included in the big matches, surely he will be included in the big matches and he will provide lot of you know uh, contribution in terms of midfield. तो मुझे ऐसा लगता है कि सकाय जो है टैक्टिकल प्रेजेंस अपना रखेंगे in terms of midfield present यार, सीरियसली बता रहा हूँ मैं ये चीज़, ठीक है। अगर आप देखो कि आउटगोइंग जो है, जैसे निशु कुमार गए ईस्ट बंगाल, विकास सिंह मोहम्मदन एससी गए हैं, मोहम्मद अचल जो है इंटरकाशी गए हैं, बिजॉय वार्गिस जो है इंटरकाशी गए हैं वो साथ में, Justin Emmanuel, I was thinking कि जस्टिन इमानुअल को रखेंगे as a backup, but again यहाँ पे ये कॉन्टिनेंटल कप्स तो नहीं खेल रहे हैं यहाँ पे, they are playing only ISL। तो यहाँ पे मुझे ऐसा लगा कि जस्टिन को रखना वाज नॉट यूजफुल। तो Justin is been loan to Gokulam Kerala. I hope कि भाई उसको अच्छी अपॉर्चुनिटी वहाँ पे मिले, प्रॉपरली ग्रूम हो एंड नेक्स्ट सीजन हम लोग जस्टिन को देख सकते हैं। मोहम्मद शहीब गोकुलम केरला के लिए गए हैं, Gibson Singh is to I think Odisha FC गए हैं। तो I think यार जो डिसेंट यहाँ पे एडिशंस हुए हैं, डिसेंट आउट्स भी गए हैं, जैसे जैसल कर्नारो जो है एक फ्री ट्रांसफर लेके बेंगलुरु एफसी गए हैं, विक्टर मोंगिल जो है उनका कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हुआ, उनका उनको रिसाइन नहीं किया गया and he is playing somewhere in Spain. Jianu का भी कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हुआ, उनको भी uh, नया कॉन्ट्रैक्ट नहीं दिया गया। आइवान खलिजनी ने I think FC Alexandria यहाँ पे I think join किया वापस से, क्योंकि उनका जो लोन का मूव था तो वो वापस गए अपनी टीम को। Harmanjot Khabra is in East Bengal, free transfer था वो भी। मोहित खान का कॉन्ट्रैक्ट you know expire हुआ तो उनका रिन्यू नहीं किया गया। uh, मिथाई का भी I think मिथाई का कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट किया गया इन my opinion. Prabhsukhan Gill का अन यार प्रभसुखन गिल यार, I really love that guy in terms of goalkeeping department of goal you know Kerala Blaster, but ठीक है यार, Prabhsukhan Gill is gone to East Bengal, they needed a proper goalkeeper also. Ayush Adhikari का कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो चुका है, I think he went to Chennai. Sahal Abdul Samad भाई ये ये बहुत बड़ा सागा था, ये बहुत ही बड़ा सागा था। एंड यहाँ पे सल अब्दुल समद को मोहन बगान भेजा गया एंड वहाँ से प्रीतम कोटाल को लिया गया। अगर आप देखो kerala blasters का जो एक अप्रोच रहा है इन ट्रांसफर विंडो, मतलब थोड़ा सा एग्रेसिव तो लगा है मेरे को, नॉट ओनली एग्रेसिव यार, not only aggressive, they have done a decent job, they have done a very decent job in buying the players. And पहले से देखते आ रहे हैं यार, जो तरीके के वो प्लेयर्स लाते हैं उनको ग्रूम करते हैं, मतलब seriously I have seen mix of young talent and seasoned professional यहाँ पे अभी फिलहाल उनके टीम में है। एंड आप बोल सकते हो एक रिजुनोवेटेड स्क्वाड लग रही है मुझे सच में। एंड आप बोल एक, एक तो बात, एक तो बात मैं बोलूँगा, ये जो नए प्लेयर्स को इनका लाया गया है, मैं नए प्लेयर्स को, जो भी नए प्लेयर्स यहाँ पे आए हैं kerala blasters में, भाई साहब the, the potential is unquestionable, seriously the potential is unquestionable. क्योंकि यहाँ पे I think I am having a optimistic approach of Kerala Blaster. I मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे Kerala Blaster this time out Indian Super League, थोड़ा सा ऑप्टिमिज्म लग रहा है मुझे। And the fans should be excited because ये टीम जो है मजा करने वाली है indian super league में। टॉप सिक्स फिनिश तो है पक्का, टॉप, टॉप सिक्स फिनिश तो है पक्का, but will they go for the glory? Only time will tell यार, क्योंकि it's very easy to do a preview but it's very hard to predict कि भाई ये टीम कहाँ तक जाती है। अगर आप प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करें तो यार in terms of my, uh, you know playing eleven, I would love to play as a four four two formation जो यहाँ पे आई वन ही खिलाते हैं। अनक्वेश्चनेबल फॉर्मेशन है for Kerala Blasters right now यार, I don't want to change it, seriously मुझे चेंज नहीं करना है इनको। एंड, uh, मेरे हिसाब से अगर आप गोल कीपिंग डिपार्टमेंट में देखोगे, I would love to start Lara Sharma. I know Sachin Suresh जो है अच्छा बढ़िया खेले हैं प्री सीजन में, but again I think Lara Sharma को यहाँ पे आई थिंक, uh, शाउट आउट बनता है। अगर आप बैक फोर की बात करें तो आई थिंक लेफ्ट में it will be Ivan for me, Leskovic, इसके बाद में यहाँ पे प्रीतम कोटाल श्योरली, एंड राइट में प्रबीर दास, ठीक है। अगर आप, uh, चार की मिडफील्ड के बारे में बात करें तो I want to start left में लूना, uh, उसके बाद में इफ, uh, लूना इज प्लेइंग तो फ्रेडी, ठीक है, जिक्सन सिंह, राइट में राहुल केपी। अगर दो फॉरवर्ड के बारे में बात करो तो एक मेरे लिए हो सकता है ख्वामे पेपरे एंड उसके बाद में Ishan Pandita. So this will be my starting eleven against Bengaluru FC and आने वाले वक्त में भी अगर दिमंतकोस एक कमबैक करते हैं तो ख्वामे एंड दिमंतकोस अप डाउन करके खेल सकते हैं। एंड अगर सतोरी अभी वापस आते हैं तो आई थिंक राइट साइड से हम लोग कुछ इंटरचेंज कर सकते हैं। तो this is my starting lineup for whole season. I wish all the best to all the Kerala Blasters fans and Manjappada. I hope I'm pronouncing it right. So that's it from my side, guys. आपके जो भी सजेशन है, आपके जो भी थॉट्स है on this video, what do you think, what will be the playing eleven of Kerala, जरूर नीचे डालना। एंड कहाँ पे kerala blasters ये सीजन में फिनिश करेगी उसके बारे में भी नीचे लिख के मुझे बता देना। तो अंटिल नेक्स्ट टाइम भाई लोग, जय हिंद और जय भारत।